हेलो दोस्तों, नमस्कार। Mousam tak Rajsthan DRT channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं राजस्थान के मौसम पूर्वानुमान की कि आने वाले 24 घंटों के अंदर राजस्थान में कैसा रहने वाला है मौसम और किन किन इलाकों में होने वाली है बारिश की गतिविधियां। विशेषतः बारिश की गतिविधियों की बात करें तो आज राजस्थान के किन किन जिलों में हो सकती है बारिश, ये संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आइए दोस्तों, सर्वप्रथम बात करते हैं संपूर्ण भारत पर बनने वाले मौसमी सिस्टमों की। मौसमी सिस्टमों की बात करें तो एक नया सक्रिय डब्ल्यूडी वर्तमान में देखा जाए तो उत्तरी हिमालय क्षेत्रों के आसपास बना हुआ है, जिसके प्रभाव से आज राजस्थान के उत्तर पश्चिमी इलाकों में पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के कई इलाकों में बर्फबारी के साथ बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। उत्तरी हिमालय क्षेत्रों की बात करें तो इन क्षेत्रों में कहीं की भारी बर्फबारी देखने को मिलेगी। राजस्थान के उत्तरी भागों से लगाकर पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश के कई पश्चिमी भागों में आज तेज बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं और बीच बीच में कई इलाकों की बात करें तो इन क्षेत्रों में दोपहर के बाद ओलावृष्टि जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलेगी। राजस्थान के पश्चिमी इलाकों की बात करें तो आज जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, जोधपुर, नागौर के कई इलाकों में आज तेज बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। ये बारिश की गतिविधियां दोपहर के बाद से कल सुबह तक देखने को मिलेगी। विशेषतः बारिश की गतिविधियों की शुरुआत जैसलमेर, बीकानेर, श्रीगंगानगर से होने की संभावना है। गंगानगर के कई इलाकों में पिछली रात यानी कल रात बारिश की गतिविधियां देखने को मिली। विशेषतः बारिश की गतिविधियों की बात करें आज राजस्थान के उत्तर पश्चिमी इलाकों में संभावित हैं और बारिश के साथ साथ बात करें तो उत्तर दिशा से आने वाली तेज हवा का प्रभाव इन क्षेत्रों में भी आने वाले चौबीस घंटों के अंदर देखने को मिलेगा। हवा के झोंकों की बात करें तो कहीं की पच्चीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटा रहने की संभावना है। ये हवा उत्तर दिशा से रहने की संभावना है। जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, बाड़मेर, श्रीगंगानगर के इलाकों की बात करें तो इन क्षेत्रों में तेज हवा का प्रभाव देखने को मिल सकता है। हवा के साथ साथ कहीं की बूंदाबांदी तो कहीं की तेज बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। वर्तमान में आए डब्ल्यूडी के प्रभाव से आप देख सकते हैं अरब सागरी शाखा से आने वाली नमी का प्रभाव लगातार राजस्थान के पश्चिमी इलाकों से लगाकर उत्तरी इलाकों तक पहुंचता देखने दिखाई दे रहा है, जिसके प्रभाव से इन क्षेत्र में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। जैसलमेर के कई इलाकों की बात करें, श्री मोहनगढ़ से लगाकर मोहनगढ़, रामगढ़, तनोट माता के आसपास लगाकर संपूर्ण इलाकों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। बहला, नोखा से लगाकर फलोदी, पोखरण के आसपास भी आपको बारिश की गतिविधियां संभावित हैं। रंजीतपुरा, सुरजा, बीकानेर, श्री डूंगरगढ़, लूणकरणसर, सरदारशहर, चूरू, सुजानगढ़, डीडवाना के आसपास के इलाकों की बात करें तो इन क्षेत्रों में भी कई कई बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। खाजवाला, सूरतगढ़ से लगाकर पल्लू के आसपास के इलाकों की बात करें तो इन संपूर्ण क्षेत्र में घड़साना, रावला मंडी, सतासर, अजीत माता के आसपास से लगाकर बारिश की गतिविधियां संभावित हैं। विजयनगर, अनूपगढ़ से लगाकर सूरतगढ़, रावतसर, पीलीबंगा, रायसिंह नगर से लगाकर हनुमानगढ़, पदमपुर, श्रीगंगानगर, सादुलसर और सांगरिया के आसपास के आसपास बात करें तो इन संपूर्ण क्षेत्र में आज बारिश की गतिविधियां संभावित हैं। तो कहीं की बूंदाबांदी तो कहीं तेज बारिश की गतिविधियां इन क्षेत्रों में देखने को मिल सकती हैं। वर्तमान में देखा जाए तो सुबह से ही राजस्थान के कई इलाकों में बादल बने हुए हैं और इन्हीं बादलों की गतिविधियों के साथ दोपहर के बाद बादल बढ़ते हुए नजर आएंगे और कहीं की तेज बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। हो सकता है कहीं की ओलावृष्टि जैसी गतिविधियां राजस्थान के उत्तरी इलाकों की बात करें तो बीकानेर और श्रीगंगानगर के कई इलाकों में देखने को मिल सकती हैं। परंतु 24 तारीख से आने वाले डब्ल्यूडी की बात करें तो उसी के प्रभाव से राजस्थान के पूर्वी इलाकों में भी बारिश की गतिविधियां संभावित हैं। विशेषतः बारिश की बात करें तो कोटा संभाग, जयपुर संभाग, भरतपुर संभाग के कई इलाकों में भी आने वाले डब्ल्यूडी के प्रभाव से आपको तेज बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। उसी डब्ल्यूडी के प्रभाव से देखा जाए तो मध्य राजस्थान तक आपको बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी, क्योंकि वो डब्ल्यूडी काफी मजबूत और सक्रिय आने की संभावना है और उसी समय बंगाल की खाड़ी के आसपास एक एंटी साइक्लोन बनने की संभावना है, जिसके प्रभाव से इन क्षेत्र में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, Mousam tak Rajsthan DRT channel पर अब के लिए इतना ही, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।